कोरोना महामारी के चलते अपने माता या पिता या दोनों को खो चुके छात्रों की पढ़ाई जारी रखने के लिए दिल्ली सरकार ने दिल्ली के स्कूलों को निर्देश जारी कर दिया है। दिल्ली सरकार के शिक्षा निदेशालय द्वारा एक ट्वीट में कहा गया कि covid 19 या किसी अन्य कारण से अपने पेरेंट या पेरेंट्स को खोने वाले बच्चों को थोड़ी राहत देने के लिए दिल्ली सरकार ने स्कूलों को ये सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है कि ऐसे छात्रों की उसी स्कूल में पढ़ाई जारी रखी जाए जहां वे पढ़ रहे हैं और उनके लिए फ्री education की व्यवस्था की जाए। हमारा अटूट समर्थन दिल्ली के हर छात्र के साथ है। क्या हैं दिल्ली शिक्षा निदेशालय के निर्देश? उन्नीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को दिल्ली शिक्षा निदेशालय ने राजधानी के स्कूलों के लिए एक सर्कुलर जारी किया था, जिसके मुताबिक मार्च दो हज़ार बीस के बाद covid 19 या किसी अन्य कारण से अनाथ हुए बच्चों की पढ़ाई जारी रखने के लिए सभी जिलों के DDE को निर्देश जारी किए गए। स्कूलों को निर्देश दिए गए कि यदि वे DDA या फ्रीशिप के अंतर्गत सरकार द्वारा आवंटित भूमि पर संचालित है तो उन्हें बिना किसी ड्रॉ ऑफ लॉट के अनाथ हुए बच्चों की पढ़ाई जारी रखनी होगी। निदेशालय के सर्कुलर में अन्य स्कूलों के अनाथ हुए बच्चों की आगे पढ़ाई आर्थिक रूप से कमजोर वंचित समूह की कैटेगरी में जारी रखने के निर्देश दिए गए हैं। ऐसी स्थिति में ऐसे बच्चों की फीस शिक्षा निदेशालय द्वारा स्कूलों को दी जाएगी। साथ ही ऐसे बच्चों की कक्षा आठ के बाद की पढ़ाई किसी दिल्ली सरकार के स्कूल में जारी रखी जाएगी। Bureau report, Navodaya Times, New Delhi.